यह शेयर डी लिस्ट हो रहा है तो अगर आपने भी इसमें इन्वेस्ट किया है तो जरहें विडियो ध्यान से देख लें ICICI Bank की 29 जून को एक Board Meeting होने वाली है जिसमें यह Company ICICI Securities के Shares को डी लिस्ट करने जा रही है ICICI Securities के Shares को डी लिस्ट कर सकती है यानि Shares बजार से बाहर कर सकती है और यह फैसला इस Meeting में लिया जा सकता है लेकिन अगर आप दूसरी तरफ देखें तो एक हफ़ते के अंदर इस Share ने करीब 20% एक महीने में करीब 22% छे महीने में 24% और एक साल में 43% रिटर्न दिया है अपने निवेशकों को वैसे ये भी बता दें कि Company का Share Exchange से हटाने की Process D-Listing कहलाती है यानि D-List के बाद Share Exchange में ट्रेड नहीं हो सकता D-Listing Company Management की मर्जी या नियमों की अंदेखी करने पर होता है लेकिन अब सबसे बड़ा Question ये है कि अगर Company का Share D-List हो गया तो जिन लोगों ने ये Shares खरीदे हैं उनका होगा क्या वैसे D-Listing के Announcement के साथ ही Company D-Listing के लिए Floor Price तै करती है Floor Price यानि वो Minimum Price जिस पर Share वापस खरीदा जाएगा Floor Price के बाद Reverse Book Building का Process शुरू होता है Reverse Book Building यानि वो Rate जिस पर निवेशक Company को अपना Share बेचना चाहता है Reverse Book Building का Average Rate ही D-Listing Rate आगे चलकर बनता है लेकिन आपको ये भी बता होना चाहिए कि ICICI Bank करीब इस Share में 74% से जादा Stake Hold करता है 24 करोड 16,52,000 Equity Shares के करीब है वहीं दूसरी करफ पब्लिक के पास सिर्फ 8 करोड Equity Shares के करीब है यानि की 25% Stake जादा तर Voluntary Day Listing के केस में Share Automatically Positive Respond करता है यानि की Share का भाव बढ़ता है जिससे की Share Holders को Exit के टाइम Reverse Book Building के तहत एक अच्छा प्राइस मिले यानि की जब Share Holder का Share वापस Company के पास जाये तो उसे उसके बदले एक अच्छा दाम मिले दूसरी तरफ ये भी हो सकता है कि ICICI Bank का Share इस बड़ी खबर को आने के बाद Negative Respond करे लेकिन अभी हम इसके बारे में कुछ कहे नहीं सकते इसलिए अगर आपके पास ICICI Securities या फिर ICICI Bank दोनों में से किसी के भी Share है तो आप आने वाले समय में Company के Announcement पर ध्यान रखे अगर आप स्टॉक एक्सचेंज की ऐसी और खबर जानना चाहते हैं तो उसके लिए सब्सक्राइब करिए PESA LIV